दोस्तों, पिछले दो सालों में heart attack के मामले बहुत तेज़ी से बढ़े हैं। ज़्यादातर मामलों में क्या होता है, लोग heart attack के लक्षण को समझ नहीं पाते हैं। इसे आमतौर पे सीने का दर्द समझ कर इग्नोर कर देते हैं। बाद में क्या होता है, सही टाइम पर ट्रीटमेंट न मिलने की वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है। अगर हम पिछले दो सालों की बात करेंगे तो आपने देखा होगा बहुत सी सेलिब्रिटी की मौत heart attack से वजह से हुई है। जैसे एग्जांपल हमने पिछले साल और टीवी के मशहूर एक्टर सिद्धार्थ शुक्ला की मौत heart attack से हुई। अभी कुछ दिन पहले साउथ के बहुत ही फेमस एक्टर पुरु की भी मौत heart attack की वजह से हुई। अभी कुछ दिन पहले रिसेंटली मिर्ज़ापुर वेब सीरीज़ में ललित का किरदार निभाने वाले ब्रह्मा मिश्रा की भी मौत heart attack से हो गई। अगर हम रिपोर्ट की बात करें तो रिपोर्ट के अनुसार ब्रह्मा मिश्रा 29 नवंबर को डॉक्टर के पास अपना चेकअप कराने गए थे। तो डॉक्टर ने एक सिंपल गैस की दवा देकर उनको बोला कि आप आराम कीजिए, क्योंकि उस समय उनके सीने में जलन थी और दवा लेके वापस आ गए। लेकिन 2 दिसंबर को अपने बाथरूम में वो मृत्यु पाए गए थे और जिसका मेन रीज़न था heart attack. तो बहुत से केसों में क्या होता है कि लोग heart attack का मतलब समझ नहीं पाते, उसका अंतर समझ नहीं पाते। लोगों को लगता है कि heart attack नहीं, ये हार्ट बर्न है, मतलब सीने की जलन है, जिससे क्या होता है वो प्रिकॉशन नहीं लेते और वो दर्द अनकंट्रोलेबल हो जाता है और उनकी मृत्यु हो जाती है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे कि heart attack और हार्ट बर्न में अंतर क्या है, इनके लक्षण क्या हैं, इनके लक्षण हम कैसे पहचान सकते हैं और किस केस में हमें हर हालत में डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, आखिरकार ये heart attack है क्या। दोस्तों, बात करते हैं कि heart attack होता क्या। दोस्तों, बेसिकली हमारे शरीर में कुछ धमनियाँ होती हैं जिनको हम नलियाँ बोलते हैं। इनका मेन काम होता है रक्त को दिल तक पहुंचाना। उस धमनी का नाम है कोरोनरी धमनी। कोरोनरी धमनी जो भी है, अगर इसमें कोई बीमारी हो जाती है तो उसी की वजह से heart attack आता है, क्योंकि इसका मेन काम होता है दिल तक ब्लड को पहुंचाना, एनर्जी को पहुंचाना, ऑक्सीजन को पहुंचाना, क्योंकि ये सारी चीज़ें होती हैं जो हमारे दिल को ज़िंदा रखती हैं। अगर ये चीज़ें नहीं पहुंचेंगी तो डेफिनेटली हमारा हार्ट काम करना बंद कर देता है, जिसकी वजह से heart attack आता है। क्योंकि जो heart attack आने का जो मेन रीज़न है, मेन रीज़न है दिल तक या दिल की मांसपेशियों तक खून का ठीक से पहुंच नहीं पाना, जिसकी वजह से क्या होता है उसको एनर्जी और ऑक्सीजन नहीं मिलती। एनर्जी और ऑक्सीजन न मिलने की वजह से हमारा दिल काम करना बंद कर देता है, जिससे heart attack कहते हैं। और इसी की वजह से दिल का दौरा पड़ जाता है, जिसको हम कार्डियक अरेस्ट करते हैं। और जैसे ही कार्डियक अरेस्ट आता है, मीन्स आपके जो नाड़ी है वो भी काम करना बंद कर देता है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो heart attack आने का मेन रीज़न है आपकी धमनी, जिसको हम कोरोनरी धमनी बोलते हैं। अगर उसमें कोई बीमारी है, तो heart attack आने के हंड्रेड परसेंट चांसेज है, क्योंकि वो उसकी मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है आपके दिल तक ब्लड पहुंचाना, एनर्जी पहुंचाना, ऑक्सीजन पहुंचाना, और यही चीज़ें हैं जो हमारे दिल को ज़िंदा रखती हैं। अगर ये चीज़ें नहीं पहुंचेगी हमारा दिल ज़िंदा नहीं रहता है, जिसकी वजह से दिल का दौरा पड़ता है, heart attack आता है, कार्डियक अरेस्ट, इसके तीन चार नॉमेनक्लेचर हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। और इसमें नाड़ी चलना बंद हो जाती है, जिसके कभी-कभी क्या होता आता है कि heart attack के केस में कभी-कभी लोग सर्वाइव कर जाते हैं और कभी-कभी लोग मर जाते हैं। वैसे सर्वाइव करने का चांसेस ज़्यादा होता है, बट हमें दो सालों में बहुत ऐसे सुनने को मिला है कि जिससे एक heart attack की वजह से किसी पर्सन की मृत्यु हुई है, क्योंकि मेजोरिटी अब इस केस में बढ़ रही है कि लोगों की heart attack से मृत्यु भी हो रही है। अगर दोस्तों हम heart attack के लक्षण की बात करें तो बहुत सारे हैं और हर लक्षण heart attack का रीज़न नहीं हो सकता, लेकिन heart attack के कुछ खास लक्षण होते हैं, जैसे कि मैं आपको सुना देता हूँ। जैसे कि सीने में दर्द, दबाव, भारीपन, जकड़न महसूस होना, और ये सारे दर्द आते जाते रहते हैं, लेकिन दर्द कुछ मिनटों तक भी रह सकता है। और सभी heart attack के लक्षण एक जैसे नहीं होते, ये लक्षण हल्के या गंभीर हो सकते हैं। हल्के होने की वजह से बहुत लोग सर्वाइव कर जाते हैं, अगर ज़्यादा गंभीर हो जाए तो फिर उस केस में लोगों की डेथ हो सकती है। सीने में दर्द या बेचैनी आमतौर पे बीच में या बाईं तरफ होता है। अगर हम सीने की दर्द की बात करें या तो आमतौर पर बीच में होगा या बाईं तरफ होता है, लेकिन ये शरीर के बाकी हिस्सों में भी फैल सकता है। यह दर्द एक या दोनों बाहों में, जबड़े में, पीठ के ऊपरी हिस्सों में भी महसूस किया जा सकता है। इसके अलावा ठंड लगना, बहुत पसीना आना, सांस की कमी, उल्टी, बहुत थकान और चक्कर आना भी heart attack के लक्षण हो सकते हैं। अब दोस्तों हमने दूसरा टर्म यूज किया था heart burn. Heart burn का मतलब होता है सीने में जलन होना। तो आमतौर पे क्या होता है कि heart attack के लक्षणों को भी लोग सीने का जलन समझते हैं, जिसकी वजह से वो प्रिकॉशन नहीं लेते हैं और उस केस में वो गंभीर हो जाता है और मृत्यु हो जाती है। तो ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है समझना कि heart burn कब हो रहा है और heart attack कब आ रहा है, क्योंकि अगर दोनों में आपने अंतर समझ लिया तो अपने आप को बचा सकते हैं और सर्वाइव कर सकते हैं। तो दोस्तों heart burn कोई बीमारी नहीं है, बल्कि एक तरह का जलन होता है जो कि एसिड रिफ्लक्स की वजह से होता है। इसकी वजह से जो खाना भोजन नली में वापस आ जाता है, जिसे हम लोग कहते हैं ढकार आना, गैस हो जाना, बेसिकली वो एग्जांपल है heart burn का। और heart burn का कोई भी संबंध दिल से नहीं होता है, क्योंकि आपने देखा होगा कभी कभी के गैस गैस बन जाती है तो आपको सीने में जलन होती है, फिर पीठ में दर्द स्टार्ट हो जाता है, जिसको हम लोग तरह तरह से इंटरप्रेट करते हैं, बट वो एक एग्जाम्पल है heart burn का।
जैसे डकार अच्छी नहीं आती तो फिर क्या होता है, हम नींबू पानी लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें लेते हैं जिससे हमारा वो ठीक हो जाता है। बहुत लोग कहते हैं कि आप टहलिए, तो टहलने से भी वो ठीक हो जाता है। तो हार्ट बर्न का कोई भी रिलेशन हार्ट से नहीं है। ओके, सो लेकिन एक्चुअली हार्ट बर्न में भी क्या होता है ना, सीने में दर्द होता है, उसकी वजह से लोग अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको ये पता नहीं चलता कि ये heart attack है या हार्ट बर्न है। और देखा जाए तो हार्ट बर्न से शरीर का कोई किसी तरह का नुकसान नहीं पहुंचता है, लेकिन लोग दर्द का अनुभव करते हैं। और ये लोग दर्द का अनुभव क्यों करते हैं, ये बेसिकली रिसर्च का इशू है, अभी तक पता नहीं चला है कि आखिर में हार्ट बर्न के केस में सीने में दर्द क्यों होता है। अब बात करें दोस्तों हार्ट बर्न के लक्षण, तो हार्ट बर्न में शरीर के फूड पाइप में जलन होती है, मीन्स जलन आमतौर पर सीने में होती है, और ये जलन आमतौर के पेट के ठीक ऊपर होता है, और ये जो एसिड होता है जिसकी वजह से दर्द होता है ये ऊपर तक भी पहुंच सकता है, यहाँ तक कि मुंह के पिछले हिस्से में पहुंच सकता है। इसके अलावा सूजन और खट्टी डकार आना भी इसके लक्षण है। अब मोस्टली अगर इसके लक्षण की बात करें तो इसका लक्षण होता है डकार आना, थोड़ा बहुत पेट के ऊपर दर्द होना। I think आपने कभी मसाले वसाले ज़्यादा खा लिया तब भी आपने इसको अनुभव किया है। अब दोस्तों अब बात करते हैं कि हार्ट बर्न और heart attack के लक्षणों में अंतर क्या है। तो हार्ट बर्न यानी सीने में जलन आमतौर पे खाना खाने और लेटने के बाद महसूस होता है, मीन्स आपने खाना खा लिया, लेटे हैं तब आपको महसूस होता है। लेकिन heart attack खाना खाने के तुरंत बाद भी हो सकता है, और एसिड कम करने वाली दवाओं से हम हार्ट बर्न पे कंट्रोल पा सकते हैं। और हार्ट बर्न में सांस लेने में तकलीफ जैसे लक्षण महसूस नहीं होते हैं। लेकिन वही अगर हम heart attack की बात करें तो पेट में सूजन या डकार जैसे भी लक्षण उसमें नहीं दिखते हैं। heart attack के लक्षण थोड़े बहुत डिफरेंट होते हैं, जिसमें सीने में दर्द, बेचैनी होना, पसीना होना। अब बात करें डॉक्टर से कम संपर्क करें तो अमेरिका के सीडीएस के अनुसार कुछ खास लक्षण दिखने पर ही डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, जैसे कि सीने में दर्द या बेचैनी, दबाव, भारीपन, शरीर के अन्य हिस्सों में दर्द, सांस की तकलीफ, ठंड लगने के साथ पसीना आना, मितली और चक्कर आना, बहुत ज़्यादा थकान महसूस करना, गले में कुछ फंसा महसूस होना और सर से खून आना लक्षण हार्ट बर्न और heart attack का संकेत हो सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें थी कि heart attack बेसिकली क्या है और हार्ट बर्न क्या है। तो दोस्तों जब सीने में जलन हो तो इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है, क्योंकि वो सिंपल एक हार्ट बर्न का लक्षण है जिसको हम इजीली एसिड कम करने वाली दवाओं से कंट्रोल कर सकते हैं। बट heart attack सम टाइम ये बहुत डेंजरस हो सकता है, क्योंकि पिछले दो साल का जो रिव्यू है उसमें लोगों की मृत्यु हो रही है।
लेकिन heart attack को हम कम कर सकते हैं अगर अपनी अपनी दिनचर्या सही कर लें, अच्छा खाना खाएं, अच्छा वॉकिंग वॉकिंग करें तो सही कर लें। क्योंकि जब हम वॉकिंग वॉकिंग करते हैं तो हमारे सर के शरीर के हर हिस्सों में ब्लड बहुत अच्छी तरीके से पहुंचता है, हमारी जो भी नलियां अच्छी तरीके से काम करती हैं। क्योंकि अगर नली काम करना बंद कर देगी, ब्लड और ऑक्सीजन एनर्जी सही पार्ट पे नहीं पहुंच पाएगा, जिसकी वजह से वो पार्ट इन्फेक्ट हो जाता है या काम करना बंद कर देता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है। क्योंकि मैंने heart attack के केस में बताया था कि कोरोनरी धमनी होती है जिनका मेन काम होता है ब्लड, एनर्जी और ऑक्सीजन को दिल तक पहुंचाना। अगर दिल तक नहीं पहुंचेगा, हमारा दिल काम करना बंद कर देता है, जिसको हम heart attack या दिल का दौरा पड़ना कहते हैं। तो उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये पूरा समझ में आया होगा कि heart attack और हार्ट बर्न क्या है। So thank you for watching this, thank you.